हमारे पास क्वेश्चन है express 429 as the product of its prime factor. हमें इस क्वेश्चन में 429 को कैसे लिखना है? प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर की फॉर्म में। प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर की फॉर्म में लिखने का मतलब है हमें इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। तो कैसे करेंगे, ध्यान से समझना। पहले हम इसको इस फॉर्म में लिख लेंगे, फोर टेबल और फॉर्म में। आप सबसे पहले चेक करेंगे क्या नंबर टू से डिविजिबल है। नो, टू से वो नंबर डिविजिबल होते हैं जिनके लास्ट में zero, two, four, six, eight ये सब आते हो। तो क्या ये थ्री से डिविजिबल है? थ्री से कैसे पता चलेगा कि नंबर थ्री से डिविजिबल है? तो हम इनकी डिजिट्स को प्लस करके देखेंगे, like four plus two six, six plus nine fifteen. तो इन तीनों को डिजिट्स को प्लस करके हमें फिफ्टीन मिलता है और फिफ्टीन थ्री के टेबल में आता है, तो यानी कि ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा। तो हम इसको पहले थ्री से डिवाइड दे देंगे और जब इसको हम थ्री से डिवाइड करेंगे ना, देखो बच्चा, पहले हम फोर लेंगे। फोर तो थ्री के टेबल में नहीं आता, लेकिन क्या आता है, थ्री आता है। कितने पे आता है, वन पे। अब फोर तो पूरा नहीं डिवाइड हुआ था, ओनली थ्री डिवाइड होता, तो वो जो रिमाइंडर वन बचा वो ट्वेल्व, टू के साथ चला जाएगा ट्वेल्व। अब ट्वेल्व कितने पे आता है थ्री के टेबल में, फोर पे। अभी ट्वेल्व तो यहाँ तक फोर्टी टू, फोर्टीन हो गया, अब बचा नाइन। नाइन कितने पे जाता है बच्चे, थ्री पे। अब हमारे पास नंबर आ गया वन फोर्टी थ्री। तो अगेन हम टू से चेक करेंगे, टू से तो नहीं जाएगा क्योंकि इवन नंबर नहीं है। थ्री से डिजिट्स को ऐड करके देखो, one plus four five, five plus three eight, तो एट तो थ्री के टेबल में नहीं आता, तो किससे करें अब? तो अब हम नेक्स्ट प्राइम नंबर सेवन से चेक करेंगे। सेवन से हम डिवाइड करके देख लेंगे, लेकिन ये सेवन से नहीं होगा क्योंकि फोर्टीन को सेवन से करेंगे, जैसे वन फोर लेके फोर्टीन तो टू आएगा, लेकिन थ्री रिमाइंडर बच जाएगा सेवन से डिवाइड करने पे, तो ये सेवन से भी नहीं जाएगा। तो इस सेवन के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या है, इलेवन। तो ध्यान रखना हमने प्राइम नंबर ही लेने हैं, तो ये नंबर आप चेक करना इलेवन से डिविजिबल होगा। ये आगे हमें चेक करके देखना होगा, इलेवन से नहीं होगा तो थर्टीन से देखेंगे, फिर थर्टीन से नहीं होगा तो सेवनटीन से, तो अभी इलेवन से हो रहा है तो हम इलेवन से कर लेंगे। अगर हम इसको इलेवन से करते हैं डिवाइड तो हमारे पास थर्टीन आएगा। One forty three divided by eleven is thirteen, और थर्टीन किससे डिविजिबल है बच्चा, थर्टीन से ही, तो थर्टीन डिवाइड बाई थर्टीन वन आ गया। सो हम लिख सकते हैं four two nine is equal to three multiply by eleven multiply by thirteen. तो ये इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन हो गई, और ये प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स ही है ना, देखो प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई, और थ्री, इलेवन और थर्टीन तीनों क्या है, प्राइम फैक्टर।